तो दूसरी में बात करने वाले टाटा पावर कंपनी के बारे में और टाटा पावर में आज कुछ आपको यूनिक देखने को यहाँ पर मिल रहा है तो बहुत बड़ी ब्लॉग डील यहाँ पर चल रही है। टाटा पावर के अंदर अगर हम वीसेंटली बात करें तो टाटा पावर में यहाँ पर आल्मोस्ट बीस तू बीस पांच लाग शेर्स की क्या हुए एक ब्लॉग डील हुई है और उसका जो प्राइस है वो यहाँ पर टू चोहतर टू पचहतर के आसपास का था। ठीक है, मत चोटे बड़े प्लेयर्ज ने एक दूसरे के पास सेशल्स यहाँ पर क्या-क्या खरीदे। तो इसलिए तो हमें यहाँ पर अभी तो कोई भी इतना खास वॉल्यूम इतना कुछ खास तेजी देखने को नहीं मिली। लेकिन एक लेवल है जो आपको यहाँ पर फोकस रखन है। 270 से बाउंस बेक आता है तो वापिस आपको तेजी देखने को मिलेंगी। टारगेट आपका रहेगा 300 का। अगर यह स्टॉक 270 से ब्रेकडाउन देता है तो आप 10 पॉइंट के लिए एक शॉट्स लिमिटिड मार सकते हो। आपका टारगेट रहेगा उनसे 260 का। 260 के आस-पास अगर स्टॉक आता है तो आपको क्या करना है। आखें बंद करके यहाँ पर बाइंट करनी है क्योंकि 260 इसका बहुत ही कुशल ब्रेकडाउट लेवल है। यहाँ पर देखो एक बार रेजिस्टेंस दो बार रेजिस्टेंस ये एक तो फेक आउट औफ आउट मे देखने को मिल रहा है तो 260 का लेवल बहुत ही कुशल है। 260 का लेवल नीचे की तरफ अगर स्टॉक ब्रेकडाउन देता है तो डाउन साइड में 24,240 के नीचे आपको 220 से 200 तक के लेवल देखने को मिल सकती है। 260 का लेवल सस्टें होना काफी ज्यादा जरूरी है और अग मार्केट में ऐसे वॉलटिलिटी रही तो शायद से लेवल ब्रेक भी हो सकते हैं। मार्केट अगर गिरता है तो उस कंडीशन में यहाँ पर हमें गिरावर भी देखने को मिल सकती है। लेकिन वैसे तो टाटा पावर यहाँ पर काफी अच्छा स्ट्रेंथ दिखा रहा है टेकनिकल फ्रंट तो हम यहाँ पर मान के चल सकते हैं कि आने वाले टाइम में आपको तीन से तीन सो पचास तक भी लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो दूसरी तरफ यही उनका वीडियो कॉल लगाओ तो प्लीज करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर लेना